हलो बच्चो आज हम कक्षा नवी का ब्लूप्रिंट देखेंगे यह ब्लूप्रिंट आपके सामने हैं और कक्षा नवी का हिंदी विशे का ब्लूप्रिंट जिससे कि आप अच्छे से समझ सकोगी कि आपको नवी विशे में हिंदी विशे की तयारी कैसे करनी है ठीके कक्ष सारी जानकर इस वीडियो में है और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पर आपका जो कौक्षा नवी का हिंदी विशय का जो कम किया गया पाठे क्रम भी दे रखा है जिससे कि आप अच्छे से समझ सकोगे कि आपको नवी म जो कि क्रतिका और चितिच में से कितना कोर्स आएगा यह भी हमने आगे बता रखा है आप इसे अच्छे से समझ सकोगे जो ब्लू प्रिंट देखने के बाद हम देख लेते हैं कि आपकी पुस्तक में से कौन-कौन से पाठ कम किये गए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ मे कि आपके सिलेबस में कौन-कौन से पाठ आने वाले हैं तो यहां छितिच की पुस्तक है और इसमें से जो पाठ कम किये गए ह। ब्लूप्रिंट के अनुसार इसमें से जो पार्ट कम किये गए हैं वो है पार्थ 3 बोक्तावत की संस्कति पार्ट 5 अपला देवी नाना सापकी पुत्री देवी मेना को भस्म कर दिया गया है यह पार्ट भी कम कर दिया गया है उसके बाद ये पाठ 7, मेरे बचपन के दीन और पाठ 8, हजारी प्रसाद 2, व्यदी का एक कुत्त और एक मेना, ये पाठ जो 4 पाठ है, ये गध्य खंड के चितिज पुस्तक में से, ये चारों कम करतिये गएंगेंगेंगे। पाठ तेरा, ग्रामश्री, पाठ चोदा, चंद्रगहना से लोटती बेर, पाठ पंद्रा, सर्वेश्वर द्याल सकसेना की कविता मेग आए और पाठ सोला जो है यमराज की दिशाए चार पाठ कावे खंड़ से कम कर दिये गए हैं तो इस प्रकार आपका जो सिलेबस है, कक्षा नवी का सिलेबस बहुत कम हो गया है तो इसके साथ ही करतिका में से भी कुछ पाठ कम किये गए तो हम देख लेते हैं जिससे आप अच्छे से समझ जाओ तो इसमें कुल 5 पार्ट में से 2 पार्ट कम कर दिये गए पार्ट 1 इस जल प्रले में और पार्ट 5 किस तरह आखिरकार में हिंदी में आया तो इस प्रकार इसमें से 2 पार्ट कम कर दिये गए हैं और उसी प्रकार चितीज में से गद्य खंड में से चार पार्ट कम कर दिये गए हैं और कावे खंड में से भी चार पार्ट कम कर दिये गए हैं तो ब्लूप्रिंट के आधार पर बताया गया आपको और ब्लूप्रिंट आपने देखी लिया होगा ब्लूप्रिंट में आपके व्याकरण भी है ठीक है तो व्याकरण में कौन-कौन से पाठ्यकरण है वो भी देख लेते हैं एक बार चितीच में प्रेश्टनत्र के अलावा कृतिका से सारांश वाला भागाएगा इसमें यहाँ पर दे रखा है अपठिद भी दे रखा है कृतिका में से तो हमने यहाँ पे से कुछ मुख्य मुख्य बिंदू ब्लूप्रिंट के आधार पर नोट किये हैं उसे हम देख लेते ह के पात्टे करम से ब्लूप्रेंट मैं से है उसमें से दे रखा तस्सम, ततभव, मुहावरे और लोकोक्तिय दर्था है म्यवाद पत्रण प्रयोग उसके बाद अपर्ठित दे रखा मतलब अपठित वाला गध्यांच आने वाला है ठीक है व्याकरण में जो मुख्य रुप से दे रखें वो है उपसर्ग प्रत्य शब्द में है देशच आगत रूड एम योगिक शब्द वर्तनी परिचय एम सुधार ठीक है परियावाची विलोम शब्द अनेकार्थी शब्द समाश निपाथ शब्द तो निपाथ शब्द जो अर्दवाशिक परिक्षा में भी आये थे आपके और इसी के साथ कावे बोध में से भी दे रखें बच्चों कावे बोध में दे रखा है कावे की परिभाशा अभेत मुक्तक काव्य प्रबंद काव्य ठीक है उसके साथ ही दे रसकी परिभाशा, अंग, भेत, उधारण, अलंकार में अनुप्रास, यमक, शलेश, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, और चंद दे रखे आपके परिभाशा, मात्रिक, वार्निक, चंद, दोहा और चोपई, तो इस प्रकार ये कावे बोध में से इतना भाग दे रखा आपके ब्लूप्रिंट के अनुसार, तो इस प्रकार हमने देख लिया है, ब्लूप्रिंट के आधार पर आपका कोर्स, व्याकरण में से क्या क्या आएगा, ठीके इसके साथ निबंद भी आएगा, निबंद जो है साथ नमबर का आएगा, और तीन नमबर की रूप रेका तो इस प्रकार हम कक्षा नवी के हिंदी विशे से समबादित महर्पूर्ण प्रश्णों के प्रश्णों तरह बनाने वाले हैं, और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए,